हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का science and fun 9 10th 11 के यूट्यूब चैनल पे, जहां हम टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो आ गई हूं मैं अपनी सीरीज को वापस लेके और आज हम करने वाले हैं federalism chapter. Yes, complete chapter under 10 minutes. तो बस बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से शुरू करते हैं और इस लेक्चर के एंड में आपको मिलने वाले हैं इसके most expected and repeated questions भी, तो स्टे ट्यून्ड। तो federalism का मतलब क्या होता है? हमने पावर शेयरिंग को आपको वन, अ, टेन मिनट्स में पढ़ाया। federalism का मतलब होता है पावर्स को अलग-अलग लेवल्स में डिवाइड करना, लेकिन यहाँ पे federalism में वर्टिकल फॉर्म ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन होती है, ना कि हॉरिजॉन्टल, यानी कि टॉप लेवल से लोअर लेवल तक। अब इसी के दो चीजें आ जाती हैं जिसमें होता है unitary form of government and federal form of government. ये आपके एनसीईआरटी का क्वेश्चन भी है डिफरेंशिएशन वाला। तो यूनिटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है, जहां पे सिर्फ एक लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है, इसके पास सारी पावर्स होती हैं कि भैया जो भी उनको लॉ निकालना है, बन-, पास करना है, और यहाँ ये ऑर्डर्स पास किए जाएंगे स्टेट और सबॉर्डिनेट गवर्नमेंट्स को। ये ऑर्डर स्टेट गवर्नमेंट को, मतलब यूनिटरी में एक ही लेवल पे हो गया। फेडरल में होता है दो या उससे अधिक लेवल ऑफ गवर्नमेंट, जैसे कि हमारे भारत देश में है। यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है वो पूरे इंटायर कंट्री के लिए होती है, स्टेट गवर्नमेंट जो होती है वो स्टेट लेवल के लिए होती है। ये करती है नेशन के इंटरेस्ट के लिए काम, जो सेंट्रल लेवल होती है। स्टेट लेवल, लोकल लेवल और स्टेट बेसिस पे काम करती है। इसके पास पावर्स होती हैं अपनी और ये आंसरेबल भी होती है किसको, किसको, किसी को नहीं। स्टेट गवर्नमेंट आंसरेबल होती है सेंट्रल को, ठीक है। State government is answerable, answerable in the sense ये लोग मिलजुल के देश चलाते हैं, कोलेशन में देश चलाते हैं, तो answerable in the sense discuss करना, कुछ भी बात करना, तो कुछ हिस्से सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में दे दिए गए हैं स्टेट गवर्नमेंट के लेवल पे भी। तो बस both these government are separately answerable to the people. Yes, चाहे यूनिटरी हो चाहे फेडरल हो, लोगों को जवाबदेही तो दोनों फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, क्योंकि डेमोक्रेसी का पार्ट है। एग्जाम्पल है इसका यूके, इटली, पोर्चुगल, एंड यहाँ पे है India, Belgium, South Africa, Australia, जहां federal form of government follow की जाती है। अब इसके बाद आपका आ जाता है federalism के फीचर्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए सबसे पहला federalism का फीचर क्या है, यहाँ पे दो और उससे अधिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है। हर एक लेवल के पास पावर होती है। जुरिस्डिक्शंस जो होती है वो संविधान में लिखी होती है, उसी के बिहाफ पे सरकार डिसीजन भी लेती है। जो भी चेंजेस होते हैं अगर आपको करने हैं तो दोनों लेवल ऑफ गवर्नमेंट से कंसल्ट किया जाएगा। कोर्ट जो होंगे वो एज एन एम्पायर एक्ट करेंगे, जुडिशरी सिस्टम। उसके बाद रेवेन्यूज के सोर्स बता दिए गए, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में कि किसके हाथ में कहां से आया हुआ रेवेन्यू यानी कि इनकम जाएगी। डुअल ऑब्जेक्टिव क्या है, ये इंपॉर्टेंट है, बच्चे भूल जाते हैं डुअल ऑब्जेक्टिव के बारे में। तो डुअल ऑब्जेक्टिव क्या है, पहला promote unity of the country, दूसरा भैया अकोमोडेट करना इस पूरी डाइवर्सिटी को। अकोमोडेट मतलब रहन सहन उसका देखना। तो ये सारे फीचर्स ऑफ federalism में आते हैं। इसके बाद आ जाता है बच्चों coming together and holding together, यानी कि दो रास्ते फेडरेशन में, federalism में।
सबसे पहला होता है कमिंग टुगेदर। कमिंग टुगेदर में छोटे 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 नेशंस मिलके एक बड़ी बिगर यूनिट बना लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे इंडिपेंडेंट स्टेट आएंगे, बड़ी यूनिट बना लेंगे और ये सारे मतलब ये उनकी पावर्स को एकत्रित कर लेंगे। एग्जाम्पल है USA, Switzerland, Australia, one marker में आ जाता है एग्जाम्पल्स भी। होल्डिंग टुगेदर में ऑलरेडी एक बड़ा नेशन है, उसने अपनी पावर्स को अलग-अलग यूनिट्स में डिवाइड कर दिया फॉर स्मूथ फंक्शनिंग। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है India, Belgium, Spain. Central government यहाँ पे ज्यादा पावरफुल होती है फेडरल गवर्नमेंट में, यानी कि कमिंग टुगेदर में, होल्डिंग टुगेदर में आई मीन सेंट्रल गवर्नमेंट ज्यादा होगी क्योंकि वो स्टेट को क्या देगी, निर्देश देगी, ऑर्डर्स देगी। नाउ अब यहाँ पे आते हैं लिस्ट। अभी मैंने आपको बताया था कि रेवेन्यू का जो सोर्स है वो बताया गया है किसके हाथ में कितना जाएगा। तो बस यूनियन लिस्ट में कौन आ गए, यूनियन लिस्ट में आ गए सारे नेशनल इंटरेस्ट के सब्जेक्ट्स, और इसको कौन संभाल रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि यूनियन सरकार। तो सारे के सारे नेशन के इंपॉर्टेंस के होंगे जिसको यूनिफॉर्म पॉलिसी चाहिए होगी। जैसे कि एग्जाम्पल बता दो भाई, एग्जाम्पल हो गए आपके डिफेंस, बैंकिंग, कम्युनिकेशन, है ना भाई। अभी मैं आपसे पूछने वाली हूँ कमेंट्स में। स्टेट लिस्ट में आ गए ऐसे जो स्टेट के इंटरेस्ट के होंगे, लोकल के इंटरेस्ट के होंगे। इसके पास स्टेट गवर्नमेंट अपने लॉज खुद बना सकती है, इसमें कोई इंटरवीन नहीं करेगा। स्टेट लिस्ट के एग्जाम्पल जल्दी से कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। I will like science and fun की आईडी से कि जिसका भी आंसर सही होगा। अब आ जाते हैं कॉन्करेंट। कॉन्करेंट में क्या आता है यार, जो समझ ही नहीं पाते हम, सेंट्रल को दे या स्टेट को दे, भैया किसको दे। तो इसमें आता है जैसे कि आपका एडुकेशन, मैरिज, अडॉप्शन, नहीं पता सेंट्रल को दे या स्टेट को दे, तो ये आ जाता है कॉन्करेंट लिस्ट में। और इसको संभालती कौन है, सेंट्रल गवर्नमेंट। एक्चुअली दोनों मिलकर डिसीजन ले सकते हैं, लेकिन अगर कोई कंफ्लिक्ट आ गया तो फाइनल डिसीजन लिया जाएगा बाय सेंट्रल सरकार। और इसके बाद आते हैं अगर कोई भी अमेंडमेंट्स करनी है तो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस से कंसल्ट किया जाएगा और फिर ही ठीक किया जाएगा। जुडिशरी का रोल क्या है, वो भैया हाईएस्ट, हाईएस्ट अथॉरिटी, एम्पायर है, आउट कहेगा तो आउट, नॉट आउट कहेगा तो नॉट आउट, चौका कहेगा तो चौका, छक्का कहेगा तो छक्का। तो judiciary, judiciary is an umpire. Next आ जाता है रेजिडुअरी लिस्ट। एक बार बता देती हूँ, रेजिडुअरी लिस्ट में वो सारे सब्जेक्ट्स आते हैं जो अभी तक संविधान में नहीं लिखे गए हैं और जो नए नए आए हैं, जैसे कि, अ, IT, communication, communication in the sense information technology वाला, तो IT, टेक्नोलॉजी ये सब इसके अंदर आ जाता है जो नया नया आया है। और इसके ऊपर भी रोल कौन अदा कर रहा है, सेंट्रल सरकार ही। अब आ गए federalism इंडिया में कैसे प्रैक्टिस किया जाता है, उसके लिए तीन टेस्ट हमने किए। सबसे पहला लिंग्विस्टिक स्टेट। हमने क्या करा, लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट बना दिए ताकि उनको ये लगे मेरा देश मेरी सुन रहा है। पंजाबी पंजाब, महाराष्ट्र मराठी, तो हमने कुछ क्या बना दिए, लिंग्विस्टिक लैंग्वेज के बेसिस पे स्टेट्स बना दिए। और इसके बाद आता है लैंग्वेज पॉलिसी। इसमें स्पेशल स्टेटस का भी क्वेश्चन आ सकता है बच्चों, स्पेशल स्टेटस का भी क्वेश्चन आ सकता है।
ये देखिए जैसे कि Nagaland, Jharkhand, Uttarakhand were created on the basis of culture, ethnicity. जरूरी नहीं है लैंग्वेज के बेसिस पे ही किया जाए, एथनिसिटी के बेसिस पे भी किया जा सकता है। और स्पेशल स्टेटस मतलब जैसे आपको पता है जम्मू एंड कश्मीर हमारा संविधान फॉलो नहीं करता है, तो ये स्पेशल स्टेटस हो गया, अलग हो गई। अब आता है लैंग्वेज पॉलिसी। लैंग्वेज पॉलिसी में आता है कि हमारे संविधान में 22 लैंग्वेजेस को शेड्यूल किया गया है, जिसमें से हिंदी भी एक है, संस्कृत भी एक है और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं। हमारे भारत देश में मदर टंग तो हिंदी है, लेकिन there is no national language. Official languages भी दो हैं, हिंदी और इंग्लिश। तो यही सारा आप इसके अंदर एक्सप्लेन करेंगे। फिर आता है तीसरा टेस्ट, सेंटर स्टेट रिलेशन, यानी कि सेंट्रल सरकार पे और स्टेट सरकार पे क्या रिलेशन है, क्योंकि अगर इनका स्मूथ फंक्शनिंग नहीं होगी तो देश तो भैया कैसे चलेगा। तो बेसिकली इनमें होना चाहिए म्यूचुअल ट्रस्ट, यानी कि विश्वास, और अग्रीमेंट टू लिव टुगेदर, सातों जन्म साथ निभाने का वादा होना चाहिए। जैसे एक पति पत्नी में होता है यार, विश्वास होना चाहिए और प्यार होना चाहिए। तो सेम चीजें इसके अंदर है। ये बात लिखोगे नहीं, मैं समझाने के लिए लिख रही हूँ, बता रही हूँ। लेकिन यस, सेंटर स्टेट रिलेशनशिप में बेसिकली कोलेशन सरकार होती है और मिलजुल के देश चलाने का वादा करती है। अब आता है 1992 में लिया गया एक मेजर स्टेप डिसेंट्रलाइजेशन का। ऐसा नहीं है इससे पहले लोकल गवर्नमेंट होती नहीं थी, होती थी, लेकिन संविधान में इसको डाला गया 1992 में। तो यहाँ पे वेरियस प्रोविजंस आए जिसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेटरी कर दिया गया रेगुलर इलेक्शंस के लिए। जो भी सीट्स होंगी यहाँ पे रिजर्व की जाएँगी S C, S Ts, OBCs के लिए। साथ ही साथ विमेन को भी 1/3 सीट्स प्रोवाइड की गई लोकल लेवल पे। ऑल्सो इंडिपेंडेंट इसके लिए स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाया गया जो लोकल लेवल के इलेक्शंस को देखेगा। पूरे देश के इलेक्शंस को इलेक्शन कमीशन देखता है और लोकल लेवल पे स्टेट इलेक्शन कमीशन देख रहा है। और स्टेट गवर्नमेंट को अपने रिसोर्सेज, अपनी पावर्स थोड़ी लोकल सरकार के साथ क्या करनी पड़ेगी, शेयर भी करनी पड़ेगी। अब आ जाता है पंचायती राज। अब इसके अंदर देख लीजिए आप, जिला परिषद डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, पंचायत समिति ब्लॉक लेवल पे है और ग्राम पंचायत विलेज लेवल पे है। धीरे धीरे ऊपर बढ़ रहा है। तो ग्राम पंचायत क्या करती है, यहाँ पे सारे के सारे एडल्ट वोटर्स आते हैं। साथ ही साथ ये अप्रूव करता है ग्राम का, एरिया का बजट। ऑल्सो यहाँ पे ग्राम पंचायत इलेक्ट की जाती है। देन परफॉर्मेंस ऑफ ग्राम पंचायत देखी जाती है कि वो कैसा कर रहे हैं। तो बेसिकली सरपंच पंच मिलके ग्राम पंचायत बनाते हैं। ग्राम पंचायत से पूरा पंचायती राज सिस्टम बनता है। एंड देन आ जाता है आपका जिला परिषद। यहाँ पे वार्ड मेंबर्स भी होते हैं, सरपंच, ये ग्राम पंचायत को पूरा देखते हैं। फिर आ गया पंचायत समिति, मैंने आपको बताया उसका सेकंड लेवल ये ब्लॉक लेवल पे होता है और यहाँ सारे के सारे ग्राम पंचायत ग्रुप होते हैं। The members are elected by gram panchayat only, जो इससे लोकल लेवल पे था। जिला परिषद डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आ गया। इसके अंदर मेंबर जो बताया ना म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन वाला, टाउन्स और म्यूनिसिपैलिटीज वाला, वो लोकल एरियाज में आ गया। एमसी है मेयर, आप इसका कंप्लीट वन शॉट जाके देखिए, ट्रिक्स बताई हुई है। एमसी है मेयर मतलब म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का हेड है मेयर।
म्यूनिसिपैलिटी है एनसी एमसी म्यूनिसिपैलिटी का हेड है म्यूनिसिपल चेयरपर्सन। ऐसे आप वन मार्कर याद भी कर सकते हैं इस ट्रिक से। इसी के साथ आपका पूरा ये चैप्टर खत्म होता है अंडर टेन मिनट्स। एंड ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट ले लो, मेरे इंस्टाग्राम पे जुड़ जाओ, रोज के रोज इसके क्वेश्चंस के इंपॉर्टेंट बता रही हूँ। Telegram पे जुड़ जाओ जहां पे मैं इसका सारा आपको डेटा दे रही हूँ। ये पूरा का पूरा आपका क्या है, ऐसे क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। साथ ही साथ बच्चों हर चैप्टर के एनसीईआरटी के सवाल तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ही, तो कमेंट सेक्शन में बताना जरूर एक तो उस क्वेश्चन का आंसर और नेक्स्ट चैप्टर आपको अंडर टेन मिनट्स में कौन सा चाहिए। See you all in the next video, bye bye.